नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study with Raj में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्षेत्रफल, आयतन और धारिता की संकल्पना तथा इकाई चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए चलते हैं, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन है, यानी कि इसके पहले के जो दो क्वेश्चन थे वो इसके पहले वाले वीडियो में जो है बताए जा चुके हैं, लेकिन उस वीडियो में बातें कुछ ज़्यादा हो गई इसलिए वो वीडियो थोड़ा लंबा होगा। तो उसी के जो शेष क्वेश्चन है तो इस वीडियो में मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो देखिए इसका पहला क्वेश्चन है, एक घनाभ का पृष्ठ ज्ञात कीजिए जिसकी लंबाई बराबर चार पॉइंट जीरो मीटर, चौड़ाई तीन पॉइंट जीरो मीटर तथा ऊंचाई चार पॉइंट पाँच मीटर है। यानी कि घनाभ का पृष्ठ ज्ञात करना है, लंबाई है चार मीटर, चौड़ाई तीन मीटर तथा ऊंचाई साढ़े चार मीटर है। तो देखिए हम क्या करेंगे, इसके लिए जो है एक डायरेक्ट फार्मूला होता है और वही फार्मूला हम लगा देंगे और उसकी सहायता से हम घनाभ का पृष्ठ ज्ञात कर लेंगे। तो देखिए घनाभ के पृष्ठ का फार्मूला क्या होता है, देखिए इसको आप लोग अलग एक डायरी पर नोट भी कर लेना। अगर आप लोगों के पास पहले से लिखा है तो अच्छी बात है और नहीं लिखा है तो इसको नोट कर लीजिए और इसको याद कर लीजिए, तभी आप इस टाइप के क्वेश्चन कर पाओगे। यानी कि फार्मूले आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, फार्मूले जरूर याद कर लीजिए। तो देखिए घनाभ का पृष्ठ क्या होता है, दो आगे हो जाएगा, उसके बाद फिर ब्रैकेट में हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई गुणे चौड़ाई और फिर बीच में रहेगा प्लस और यहाँ फिर चौड़ाई गुणे ऊंचाई और फिर जो है बीच में प्लस रहेगा और फिर ऊंचाई गुणे हो जाएगा लंबाई। इस तरीके से इसको जो है लिख लेंगे। यहाँ पर देखिए इस तरीके से आप याद कर सकते हैं इसको। यहाँ पर लंबाई को एल से प्रदर्शित कर लीजिए, चौड़ाई को बी यानी कि बेस होता है, फिर यहाँ पर जो है चौड़ाई को फिर बी और ऊंचाई को एच से प्रदर्शित कर लीजिए और फिर ऊंचाई एच हो जाएगी और फिर लंबाई एल हो जाएगी। तो इस प्रकार से इस रूप में भी फार्मूले को याद कर सकते हैं। Two L into B plus B into H plus H into L, यानी कि आप याद कर सकते हैं two L B plus B H plus H L. इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दी हुई है, तो इसकी सहायता से हम क्या करेंगे, यहाँ पर घनाभ का पृष्ठ निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए दो हो जाएगा, उसके बाद एल कितना दिया हुआ है, देखिए चार दिया हुआ है, और बी कितना दिया हुआ है तो तीन दिया हुआ है, फिर बी तीन दिया हुआ है, और फिर एच कितना दिया हुआ है देखिए तो यहाँ पर है चार पॉइंट पाँच और प्लस एच कितना दिया हुआ है तो चार पॉइंट पाँच फिर हो जाएगा, और फिर इंटू यहाँ पर एल कितना दिया हुआ है तो देखिए एल दिया हुआ है चार, और इस तरीके से ब्रैकेट को बंद कर लेंगे। अब यहाँ टू इंटू यहाँ पर इसका गुणा हो जाएगा तो चार तीन बारह हो जाएगा, और उसके बाद फिर पैंतालीस का तीन से गुणा करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए तीनों पच्चीस पंद्रह, पंद्रह का पाँच हो जाएगा, और तीन चौक बारह, एक तेरह हो जाएगा, और एक जो है अंक के बाद दशमलव है तो यहाँ एक अंक के बाद दशमलव लगा देंगे, फिर प्लस यहाँ पर हो जाएगा, फिर चार का गुणा पैंतालीस से करेंगे तो पाँच चौक बीस हो जाएगा, बीस का जीरो हो जाएगा, फिर चार चौक सोलह और सोलह दो अट्ठारह हो जाएगा, और एक अंक के बाद दशमलव लग जाएगा तो यहाँ पर अट्ठारह पूरा पूरा आ जाएगा। आप क्या करेंगे, इन सभी को जोड़ करके दो से गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो यहाँ पर देखिए अट्ठारह में बारह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और तीस और तेरह कितना हो जाएगा, तो तीस और तेरह हो जाएगा तैंतालीस, और जो है तैंतालीस में जो है पॉइंट पाँच और जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, तैंतालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। अब देखिए तैंतालीस पॉइंट पाँच में क्या करेंगे, दो से गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर देखिए दो से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो पंचे दस, दस का जीरो हो जाएगा, और फिर दो तिहाई छः, और जो है इसमें का जो दस का एक है वो जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, दो तिहाई छः एक सात हो जाएगा, और फिर दो चौको आठ, यहाँ पर आठ लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए एक अंक के बाद दशमलव था इसलिए यहाँ पर भी एक अंक के बाद दशमलव लगा देंगे, तो इस प्रकार से सत्तासी आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए मीटर में दिया था इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर वर्ग मीटर हो जाएगा, क्योंकि घनाभ का पृष्ठ निकालना था तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वर्ग मीटर हो जाएगा। तो हमारा जो है घनाभ का पृष्ठ सत्तासी वर्ग मीटर निकल आएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से किए जा सकते हैं, यानी कि सिर्फ अगर आपको ये फार्मूला पता होगा तो इस फार्मूले के ज़रिए आप तुरंत इसका आंसर निकाल लेंगे, और अगर ये फार्मूला आपको पता नहीं होगा तो ये क्वेश्चन लगाने में आपको दिक्कत हो सकती है। दिक्कत क्या, आप नहीं कर पाओगे, यानी कि जब फार्मूला ही नहीं याद होगा तो इसको कैसे आप निकाल पाओगे। तो यहाँ पर देखिए इस फार्मूले को आप लोग अभी से क्लियर कर लीजिए।
Two into L B plus B H plus H L, ये याद रखिए बस। और उसके बाद फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घन का आयतन सात सौ उनतीस घन सेंटीमीटर है, घन की कोर और पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो देखिए एक घन का आयतन दिया हुआ है सात सौ उनतीस घन सेंटीमीटर और घन की कोर और पृष्ठ ज्ञात करना है। तो घन की कोर का मतलब घन की एक भुजा ज्ञात करनी है। देखिए ऊपर घनाभ का क्वेश्चन था और ये घन का क्वेश्चन है। घन और घनाभ हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि घन किसे कहते हैं और घनाभ किसे कहते हैं। देखिए जो है जैसे यहाँ पर देखिए आप लोगों को बताए थे हम कि जैसे इस तरीके से कोई चित्र बना होता है तो आप लोग देख करके तुरंत जान जाते हो कि ये आयत है, यानी कि आयत की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं और चारों भुजाएं बराबर नहीं होती हैं और प्रत्येक कोण जो है वो 90 डिग्री का होता है। और जो वर्ग होता है वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। ये वर्ग और आयत में अंतर होता है। और देखिए जो घन और घनाभ होता है वो समझ लीजिए वर्ग और आयत की तरीके का ही होता है, लेकिन जो वर्ग और आयत होते हैं इनमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई होती है, लेकिन जो घन और घनाभ होते हैं उनकी ऊंचाई भी होती है, यानी कि वो एक डिब्बे जैसे होते हैं। जैसे यहाँ पर आयत से अगर आप घनाभ बनाओगे तो इस तरीके से कुछ चित्र बनेगा, देख लीजिए आप लोग। देखिए एक डिब्बे के आकार जैसा, देखिए इस तरीके से घनाभ बनेगा। और जब घन बनाओगे तो वो देखिए वो वर्ग की सहायता से बनेगा। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप का बनेगा, यानी कि उसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सभी जो है क्या होंगी, बराबर होंगी। और जो घनाभ है उसकी लंबाई ज़्यादा होगी और चौड़ाई कम होगी। तो इस तरीके से घन और घनाभ में अंतर होता है। अब यहाँ पर देखिए हमको करना क्या है कि एक घन का आयतन सात सौ उनतीस घन सेंटीमीटर है, घन की कोर और पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर घन के आयतन का फार्मूला लगा देंगे, क्योंकि आयतन दिया हुआ है तो उसी के फार्मूले से हमारी भुजा निकल आएगी। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, घन का आयतन का फार्मूला लगाएंगे। तो घन का आयतन बराबर, घन का आयतन बराबर, तो देखिए घन का आयतन बराबर होता है भुजा क्यूब। तो यहाँ पर देखिए हम घन के आयतन की जगह पर सात सौ उनतीस लिख देंगे और यहाँ पर देखिए हो जाएगा भुजा क्यूब। अब यहाँ पर देखिए क्यूब कर लीजिए यहाँ, तो यहाँ पर देखिए सात सौ उनतीस बराबर भुजा क्यूब हो जाएगा। अब यहाँ पर भुजा को जो है इधर रखिए, बाकी क्यूब को अगर उधर जो है भेजेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या लग जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा, यानी कि अंडर रूट के अंदर सात सौ उनतीस हो जाएगा और यहाँ करणी की घात तीन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वर्गमूल नहीं घन मूल निकालना है, क्योंकि यहाँ पर क्यूब हटाए हो तो उधर रूट लगेगा, लेकिन करणी घात तीन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर हमको इसका जो है क्या निकालना है, इसका हमको घन मूल निकालना है।
तो यहाँ पर देखिए सात सौ उनतीस का घनमूल क्या हो जाएगा, तो देखिए सात सौ उनतीस का घनमूल हो जाएगा नौ। तो देखिए यहाँ पर नौ गुणे नौ गुणे नौ करके आप देख सकते हैं, नौ नवा इक्यासी हो जाएगा और इक्यासी का नौ से गुणा करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, नौ एक कम नौ और नौ अठे बहत्तर। तो यहाँ पर देखिए सात सौ उनतीस हमारा आ चुका है। तो इस प्रकार से देखिए तीन तीन बार जो है यानी कि नौ का देखिए एक जोड़ा बन रहा है पूरा, क्योंकि तीन तीन के जोड़े जो है यहाँ पर रूट के बाहर किए जाते हैं जब हम घनमूल निकालते हैं, और जब वर्गमूल निकालते हैं तो दो दो के जोड़े बाहर किए जा सकते हैं, सॉरी दो दो के जोड़े बाहर किए जाते हैं। और यहाँ पर देखिए तीन का जोड़ा एक बन रहा है, यानी कि जो है इसका घनमूल क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए भुजा हमारी निकल आएगी नौ और सेंटीमीटर में दिया हुआ है इसलिए यहाँ पर सेंटीमीटर लिख लेंगे। अब देखिए आगे क्या करना है, घन की कोर यानी कि हम जो है घन की भुजा निकल आई तो यही क्या हो जाएगी, कोर हो जाएगी। और पृष्ठ ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर अब हमको क्या करना है कि घन का पृष्ठ ज्ञात करना है। तो देखिए घन का पृष्ठ क्या होता है, तो उसका फार्मूला हम लगा देंगे, घन का पृष्ठ बराबर घन का पृष्ठ बराबर, तो देखिए घन के पृष्ठ का जो फार्मूला होता है वो होता है छः गुणे भुजा स्क्वायर, छः गुणे भुजा स्क्वायर। तो देखिए छः गुणे भुजा स्क्वायर यहाँ पर ये फार्मूला लगा देंगे। फिर छः गुणे यहाँ पर देखिए भुजा कितनी निकली है, नौ निकली है, तो इसका जो है क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए छः गुणे यहाँ पर नौ नवा इक्यासी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इक्यासी लिख लेंगे और उसके बाद फिर उसका जो है छः से गुणा कर देंगे। तो छः से इसका गुणा करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, छः कम छः और छः अठे अड़तालीस। तो यहाँ पर देखिए अड़तालीस हो जाएगा पूरा। इस प्रकार से चार सौ छियासी देखिए पृष्ठ है इसलिए क्या लिखेंगे, वर्ग सेंटीमीटर। तो यहाँ पर चार सौ छियासी वर्ग सेंटीमीटर हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से लगाए जा सकते हैं। देखिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मेरे चैनल पर ऑलरेडी दो बार पूरा का पूरा कोर्स पढ़ाया जा चुका है और जो है पवन की बुक से सबसे पहले पढ़ाया गया है। एक एक क्वेश्चन पवन की बुक से बेसिक और एक्सरसाइज सहित पूरा बताया गया है। तो आप लोग जो है वहाँ से मेरे वो वीडियो देखिए। और जो है पवन की बुक से पढ़ाने के बाद मैंने सूर्या की बुक से दोबारा रिवीजन शुरू किया था, तो सूर्या की बुक से भी जो है एक एक चैप्टर जो है पढ़ाया गया है। तो आप लोग जो है वहाँ से मेरे सारे वीडियो आप लोग देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को BTC 2nd semester math की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, तो वो सारे वीडियो आप लोग देख सकते हैं और मैथ की अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अब जो है सूर्या की बुक से ही जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो जो है बताए जा रहे हैं और बीच-बीच में जो है अन्य प्रकाशन की बुक से भी क्वेश्चन बताए जाते हैं। तो आप लोग मैथ की अच्छी तैयारी के लिए तुरंत हमारे चैनल से जुड़ जाइए। तो देखिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर ये जो आज क्वेश्चन रखे गए हैं ये पार्टिकुलर एक ही चैप्टर से रखे गए हैं और ये सारे क्वेश्चन जो है सूर्या की बुक से हैं। तो ये चैप्टर है क्षेत्रफल, आयतन और धारिता की संकल्पना तथा इकाई। तो इसी चैप्टर पर आधारित सारे क्वेश्चन हैं। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। एक बक्से की लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई क्रमशः 120, 40 तथा 30 सेंटीमीटर है। इसमें इसमें अधिक से अधिक कितनी लंबी छड़ रखी जा सकती है? एक बक्से की लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई क्रमशः 120, 40 तथा 30 सेंटीमीटर है। इसमें अधिक से अधिक कितनी लंबी छड़ रखी जा सकती है? यानी कि इसमें देखिए लंबाई और चौड़ाई बक्से की अलग-अलग दी गई है। तो जब लंबाई और चौड़ाई अलग-अलग दी गई है तो हम ये कह सकते हैं कि ये घन नहीं है, ये क्या होगा? ये होगा घनाभ। और जब ये घनाभ होगा तो चित्र कुछ इस टाइप का बनेगा। देख लीजिए आप लोग, देखिए कुछ इस टाइप का चित्र बनेगा। देखिए कुछ इस टाइप का चित्र बनेगा। और जो है इसमें हमको करना क्या है, इसमें जो है अधिक से अधिक कितनी लंबी छड़ रखी जा सकती है। तो यहाँ पर एक छड़ रखना है हमको। तो देखिए छड़ को हम कैसे रखें कि इसमें सबसे लंबी छड़ रखी जा सके, यानी कि उससे बड़ी छड़ और उसमें न रखी जा सके। तो यहाँ पर देखिए अगर ये एक कोना ले लें और ये एक ये कोना ले लें, तो यहाँ से देखिए अगर इस तरीके से छड़ को रख दें टेढ़ा करके, यानी कि जैसे बक्सा होता है तो बक्से में देखिए यहाँ पर जो विकर्ण होता है, विकर्ण की तरह से जो अगर हम इस छड़ को रख दें तो ये सबसे लंबी छड़ जो है रखी जा सकती है। तो यही काम हम यहाँ पर करेंगे, यानी कि इस विकर्ण की लंबाई समझ लीजिए हमको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे कि अधिक से अधिक लंबी छड़ की लंबाई बराबर बक्से की विकर्ण की लंबाई, ये यहाँ पर हम लिख लेंगे। तो लैंग्वेज में लिख लीजिए अधिक से अधिक, अधिक से अधिक लंबी छड़ की लंबाई, छड़ की लंबाई बराबर लिख लेंगे बक्से की लंबाई, बक्से की लंबाई। तो देखिए अधिक से अधिक लंबी छड़ की लंबाई क्या हो जाएगी, बक्से की लंबाई, यानी कि सारी बक्से के जो है विकर्ण की लंबाई यहाँ पर लिखेंगे, बक्से के विकर्ण की लंबाई, बक्से के विकर्ण की लंबाई लिख लीजिए, विकर्ण की लंबाई। तो देखिए यहाँ पर जो है अधिक से अधिक लंबी छड़ की लंबाई बराबर फार्मूला लगा देंगे, यानी कि जो बक्से के विकर्ण का फार्मूला होता है, या कह लीजिए कि जो जो है घनाभ के विकर्ण का फार्मूला होता है, वो फार्मूला लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए घनाभ के विकर्ण का फार्मूला होता है लंबाई का स्क्वायर, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर और प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। तो ये फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए अब क्या करेंगे, अब इस फार्मूले में जो है लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई जो है रख लेंगे, यानी कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के मान रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए लंबाई कितनी है, तो लंबाई दी हुई है 120, तो 120 का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस चौड़ाई कितनी दी हुई है 40, तो यहाँ पर 40 का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए फार्मूले में स्क्वायर सब कहीं लगा लीजिए, क्योंकि सब कहीं स्क्वायर है, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए चौड़ाई का स्क्वायर हो जाएगा और प्लस ऊंचाई का स्क्वायर देखिए यानी कि 30 का स्क्वायर हो जाएगा। अब इनका सबका स्क्वायर निकालेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, बारह बरहियम एक सौ चौवालीस होता है, तो यहाँ पर एक सौ चौवालीस लिख लेंगे। और फिर देखिए एक जीरो है तो यहाँ पर जब जो है इसका स्क्वायर करेंगे तो दो जीरो हो जाएंगे, और फिर यहाँ पर चार चौक सोलह हो जाएगा, और यहाँ एक जीरो है तो यहाँ दो जीरो हो जाएंगे, और प्लस तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा, और एक जीरो है यहाँ पर दो जीरो हो जाएंगे। अब देखिए इन सभी को क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इनको जोड़ेंगे तो लास्ट में सबसे जो है दो जीरो हैं तो यहाँ पर दो जीरो ही रहेंगे। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर नौ है, नौ छः पंद्रह और पंद्रह चार कितना हो जाएगा, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस का नौ हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए एक है और यहाँ पर जो है चार है, तो एक और चार, देखिए यहाँ पर एक है और यहाँ पर चार है और हासिल वाला एक यहाँ पर देखिए छः हो जाएगा। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर जो है एक है, अब तो जो है एक ही रहेगा क्योंकि अब यहाँ पर देखिए और अंक नहीं है, तो यहाँ पर देखिए एक हो जाएगा। और अब यहाँ पर लग जाएगा रूट। और अब देखिए इस रूट का जो है क्या करेंगे, यानी कि इसका जो है वर्गमूल निकाल लेंगे। तो एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल आप सभी को पता होगा। देखिए एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल होता है तेरह और यहाँ पर आगे दो जीरो हैं, तो देखिए दो जीरो में से एक जीरो आ जाएगा, तो इस प्रकार से एक सौ तीस हमारा आ जाएगा। यानी कि अभीष्ट क्षण की लंबाई क्या हो जाएगी, यहाँ पर लिख सकते हैं अभीष्ट क्षण की लंबाई, अभीष्ट क्षण की लंबाई बराबर 130 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से लगाए जा सकते हैं। यानी कि जो है बक्से के विकर्ण की लंबाई का मतलब जो है बक्से का जो ये घनाभ है, घनाभ के विकर्ण का फार्मूला लगेगा। घनाभ के विकर्ण का फार्मूला होता है अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। इसकी सहायता से हम क्या करेंगे, जो है मान निकाल लेंगे। तो इस प्रकार से जो क्षण की लंबाई है वो क्षण की लंबाई आ जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक घनाभ का क्षेत्रफल 125 वर्ग मीटर है, यदि उसकी ऊंचाई 4.5 मीटर है तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर घनाभ का क्षेत्रफल दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पर स्पष्ट नहीं लिखा गया है। देखिए जब क्षेत्रफल है दिया हुआ है, आयतन का मतलब क्या होता है, जिसमें ऊंचाई भी शामिल हो, लेकिन जब क्षेत्रफल दिया है तो समझ लीजिए घनाभ के जो घनाभ का जो आधार है उस आधार का जो है वो क्षेत्रफल दिया हुआ है। मान लीजिए ये आपका घनाभ बन गया और इस घनाभ का जो है क्या दिया हुआ है, क्षेत्रफल, यानी कि जो ये आधार नीचे वाला भाग है इसका जो है क्षेत्रफल दिया हुआ है। और इसमें करना क्या है, यदि उसकी ऊंचाई यानी कि जब इसकी ऊंचाई भी दी हुई हो तब जो है उसका आयतन निकालना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या लिख लेंगे, सबसे पहले हम लिख लेंगे कि घनाभ का क्षेत्रफल बराबर, देखिए घनाभ का घनाभ का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा 125 वर्ग मीटर। और उसके बाद फिर देखिए ऊंचाई कितनी दी हुई है, ऊंचाई लिख लेंगे, ऊंचाई दी हुई है 4.5 मीटर। और उसके बाद फिर हमको निकालना क्या है, आयतन हमको निकालना है। तो यहाँ पर लिखेंगे घनाभ का आयतन बराबर, घनाभ का आयतन बराबर, तो देखिए घनाभ का आयतन क्या हो जाएगा, जब क्षेत्रफल दिया हुआ है और क्षेत्रफल देखिए ये समझ लीजिए क्या है, आयत है, और आयत का जो है क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो यहाँ पर देखिए जो है क्षेत्रफल की जगह पर क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, और उसमें अगर जो है हम क्या शामिल कर लेंगे, उसमें शामिल कर लेंगे ऊंचाई को भी, तो ये क्या हो जाएगा, आयतन हो जाएगा। साथ में यहाँ अगर चाहें तो फार्मूला ये भी लिख सकते हैं कि आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई, क्योंकि यहाँ पर देखिए घनाभ का क्षेत्रफल ही दिया है, तो यहाँ पर आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई भी लिख सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर लंबाई चौड़ाई नहीं लिखी है, यानी कि लंबाई और चौड़ाई नहीं दी हुई है, तो यहाँ पर देखिए ये लिखना उचित नहीं है। तो यहाँ पर इसकी जगह पर आप ये चीज़ लिख सकते हो कि आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई, तो यहाँ पर ऊंचाई कर लेंगे। अब देखिए आधार का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, तो देखिए आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ है 125 वर्ग मीटर और ऊंचाई कितनी दी हुई है 4.5 मीटर। तो यहाँ पर इनका हम क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे और जो आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए साइड में 125 से जो है 45 का गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पचहम पच्चीस हो जाएगा, 25 का 5 और पाँच दूना दस दो बारह हो जाएगा और पाँच एक कम पाँच एक छः हो जाएगा। उसके बाद चार पंचे बीस, बीस का जीरो हो जाएगा और चार दूनी आठ, आठ और दो दस, दस का जीरो हो जाएगा और चार एक कम चार एक पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पाँच हो गया, यहाँ दो हो गया, यहाँ छः हो गया, यहाँ पाँच हो गया, यानी कि पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस लिख लेंगे। यहाँ पर देखिए एक अंक के बाद दशमलव है तो यहाँ पर एक अंक के बाद दशमलव लगा लेंगे। और यहाँ पर देखिए आयतन है तो आयतन किस में लिखते हैं, घन सेंटीमीटर में। और यहाँ पर देखिए मीटर है इसलिए यहाँ पर घन मीटर लिख लेंगे और यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन कर सकते हैं। यानी कि जब घनाभ का क्षेत्रफल दिया हो, यानी कि घनाभ के आधार का क्षेत्रफल दिया हो और उसकी ऊंचाई दी हुई हो, तब हमको अगर उसका आयतन निकालना हो तो देखिए घनाभ का जो है, घनाभ के आधार का क्षेत्रफल गुणे ऊंचाई ही उसका आयतन हो जाएगा। तो इस प्रकार से फार्मूला लगा करके और बहुत ही आसानी से घनाभ का आयतन निकाला जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार की त्रिज्या तथा ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, उसका आयतन ज्ञात कीजिए। एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, उसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। तो देखिए इसका वैसे होता तो डायरेक्ट फार्मूला है, लेकिन फार्मूला लगाने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि बेलन होता क्या है। तो देखिए लंबवृत्तीय बेलन यहाँ पर कहा गया है। तो देखिए बेलन जैसे पाइप होता है, यानी कि इस प्रकार से मान लीजिए कोई भी वस्तु इस प्रकार से अगर है तो वो क्या हो जाएगी, बेलन हो जाएगी। इस प्रकार से मान लीजिए कोई पाइप है तो क्या कहा जाएगा, ये बेलन कहा जाएगा। अब ये जो है यहाँ पर क्या कहा गया है कि आधार की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर देखिए ये क्या है, ये आधार है। तो यहाँ पर देखिए ये भी क्या है, ये आधार है। इसकी त्रिज्या यानी कि जो ये है ये भुजा क्या कहलाएगी, त्रिज्या कहलाएगी। यानी कि जो यहाँ सेंटर पॉइंट है, देखिए पाइप गोल होता है तो यहाँ पर जो बीच में सेंटर पॉइंट होगा केंद्र बिंदु, और यहाँ से जो चारों तरफ का गोला खींचा जाता है उस तरीके से आप समझ लीजिए। तो यहाँ पर ये क्या कही जाएगी, ये त्रिज्या कही जाएगी। तो ये कितनी दी हुई है, ये सात सेंटीमीटर दी हुई है। और जो बेलन की ऊंचाई है वो ऊंचाई दी हुई है दस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर देखिए बेलन की ऊंचाई यहाँ से मान लीजिए ये सेंटर पॉइंट है, यहाँ से जो है इस तरीके से ये बेलन की ऊंचाई हो जाएगी। तो ये ऊंचाई दी हुई है दस सेंटीमीटर, तो उसका आयतन हमको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए ये आप लोग समझ गए होंगे। देखिए ये इस टाइप का अगर कोई कोई वस्तु है इस टाइप की तो इसको वो क्या कही जाएगी, वो कही जाएगी बेलन। और बेलन के आयतन का जो है फार्मूला क्या होता है वो आप लोग जान लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बेलन की त्रिज्या लिख लेंगे। देखिए बेलन की त्रिज्या कितनी दी हुई है, बेलन की त्रिज्या बराबर देखिए दी हुई है सात सेंटीमीटर। और उसके बाद फिर बेलन की ऊंचाई कितनी दी हुई है, बेलन की ऊंचाई, तो देखिए बेलन की ऊंचाई दी हुई है दस सेंटीमीटर। और अब हमको क्या करना है, बेलन का आयतन निकालना है। तो यहाँ पर बेलन के आयतन का फार्मूला लगा देंगे। बेलन का आयतन बराबर, बेलन का आयतन बराबर, तो देखिए बेलन के आयतन का फार्मूला होता है क्या, आप लोग जान लीजिए, पाई आर स्क्वायर एच, ये होता है बेलन के आयतन का फार्मूला। अब यहाँ पर पाई का मान सभी लोगों को पता ही होगा, पाई के जगह पर बाईस बटे सात होता है। और फिर यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा, त्रिज्या का स्क्वायर, क्योंकि त्रिज्या को आर से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सात का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पर सात गुणे सात भी लिख सकते हैं। और फिर गुणे एच है, एच का मतलब क्या हो जाएगा, ऊंचाई, क्योंकि हाइट, हाइट मीन्स क्या होता है, ऊंचाई होता है। यहाँ पर एच से प्रदर्शित करते हैं ऊंचाई को। तो यहाँ पर देखिए एच जो है क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सात से सात कैंसिल हो जाएगा, सात एक कम सात और सात एक कम सात हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए जो है गुणा कर लेंगे तो यहाँ दस सत्ते सत्तर हो जाएगा और सत्तर का बाईस से गुणा हो जाएगा, तो देखिए कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, चौदह का चार और सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, और उस यहाँ पर देखिए जीरो है तो जीरो यहाँ पर उतार लेंगे। तो इस प्रकार से एक हज़ार पाँच सौ चालीस घन सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पर देखिए आयतन है इसलिए घन सेंटीमीटर लिखेंगे, तो एक हज़ार पाँच सौ चालीस घन सेंटीमीटर हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन लगाए जा सकते हैं, यानी कि लंब वृत्तीय बेलन का आधार दिया हो और जो है त्रिज्या दी हुई हो, आधार की सॉरी लंब वृत्तीय बेलन के आधार की त्रिज्या दी हुई हो और ऊंचाई दी हुई हो तो उसका आयतन निकालना हो तो यहाँ पर पाई आर स्क्वायर जो है फार्मूला लगा करके आयतन बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंब वृत्तीय बेलन की परिधि 132 सेंटीमीटर तथा उसकी ऊंचाई 20 सेंटीमीटर है, बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ पर देखिए डायरेक्ट हम फार्मूला लगा देंगे, बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर। तो देखिए फार्मूला इसका क्या होता है, बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर, बेलन का वक्र पृष्ठ बराबर क्या होता है, आधार की परिधि, आधार की परिधि गुणे ऊंचाई। तो देखिए ये होता है फार्मूला, और यहाँ पर परिधि दी हुई है, ऊंचाई दी हुई है, तो यहाँ पर इस फार्मूले के जरिए इसको जो है तुरंत हल किया जा सकता है। परिधि दी हुई है कितनी, 132 सेंटीमीटर। देखिए आप लोग आधार जान ही चुके हो, बेलन में देखिए अभी ऊपर बताया गया है ये होता है आधार। तो देखिए इसके, इसकी परिधि दी हुई है, यानी कि ये जो है ये दिया हुआ है, यानी कि जो इसका आधार होता है तो आधार में जो ये चीज़ है ये दी हुई है, यानी कि वृत्त की परिधि आप लोग जानते ही हैं। तो यहाँ पर देखिए ये परिधि दी हुई है और ऊंचाई जो है दी हुई है, यानी कि जो ये ऊंचाई बताए थे ये दी हुई है। तो ये ऊंचाई कितनी है, 20 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर देखिए आधार की परिधि गुणे ऊंचाई हो जाएगा। अब यहाँ पर इसका गुणा कर लेंगे तो देखिए दो दूना चार हो जाएगा, दो तीन छः हो जाएगा और दो एक कम दो हो जाएगा, एक जीरो है तो एक जीरो लगा लेंगे। तो इस प्रकार से 2640 वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि वक्र पृष्ठ है इसलिए यहाँ पर लिखेंगे वर्ग सेंटीमीटर, और यही जो है हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन लगाए जा सकते हैं, यानी कि सभी क्वेश्चन यहाँ पर जो है फार्मूले बेस पर हैं और इस चैप्टर में बहुत ज़्यादा फार्मूले हैं। तो आप लोग जो है इस चैप्टर के जितने भी फार्मूले हैं वो फार्मूले आप लोग ज़रूर से ज़रूर रट लेना, क्योंकि जब तक फार्मूले याद नहीं होंगे तब तक कोई भी सवाल आप लोग हल नहीं कर पाओगे। तो जो है इसके लिए आप लोगों को फार्मूला याद होना ज़रूरी है। तो आज के वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सारे क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।